दिख नहीं रहा मैं नहा रहा हूँ।
अरे टीवी पे नहा रहे हो क्या तो मुझे दिखेगा?
शर्ट तलपड़े जी जिससे भाई क्या ले?
टेन परसेंट अरे इसके साथ सेल्फी कब मिलेगी? मैं दिलो जान गुर्दा सब देने को तैयार हूँ।
दस करोड़ के बीस करोड़ लौटाने होंगे।
पैसे अब तू देगा।
तू तड़ा क्या होता है?
पाँच सौ रुपया का भंगार उसका पाँच हजार रुपए भाड़ा दे चुका अभी तक। आखिरकार है क्या उसमें?
आप दोनों राहु केतु मेरी ज़िंदगी में आए हो लगातार मुसीबत मुसीबत बढ़ती जा।
आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन पर क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोस के आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें। जब भी हम comedy movies की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में फिर हेरा फेरी, हेरा फेरी, धमाल, भागम भाग या अक्षय कुमार की कुछ मूवीज़ का नाम याद आता है। और रिसेंटली अगर कुछ सालों की बात करें तो मूवीज़ का अकाल सा पड़ गया comedy movies का, हमें बहुत सारी comedy movies देखने को नहीं मिली और कुछ आई भी तो उन्होंने इतना कुछ बॉक्स ऑफिस पे धमाल नहीं किया और वो हंसा गुदगुदा नहीं सकी लोगों को। लेकिन अभी हाल में यह रिलीज़ हुई मूवी जो अट्ठारह तारीख को रिलीज़ हुई थी non stop धमाल, जिसने लोगों को गुदगुदाया भी, हंसाया भी और लोग इस मूवी को पसंद भी कर रहे हैं। मूवी देखी जाए तो मूवी अच्छी है और मूवी में जो इन्होंने कास्टिंग की हुई है, जो कास्ट लिए हुए हैं, जो एक्टर्स लिए हुए हैं, वो सारे बहुत ही कॉमिक टाइमिंग बेस्ट एक्टर्स हैं, जिनमें अगर हम बात करें तो Asrani, मनोज जोशी, Annu kapoor, rajpal yadav, चारों ऐसे कलाकार हैं जो आपको हंसाने में महारत हासिल किए हुए हैं और इस मूवी में भी इन्होंने अपने कंधे पे यह मूवी रख के मूवी को चलाया हुआ है और मूवी में सारे जो भी किरदार निभाए हैं वो अपनी तरफ से इन लोगों ने बेस्ट निभाए हैं। तो मूवी की जो स्टोरी है बहुत ही सिंपल स्टोरी रखी गई है, क्योंकि एक मिडिल क्लास या फिर लोअर मिडिल क्लास बोले अगर वो फिल्म इंडस्ट्री में अपना सिक्का जमाना चाहता है तो कैसे जमा सकता है और क्या-क्या उसे मुश्किलें झेलनी पड़ती हैं, उसके बारे में यह पूरी मूवी है। जिसमें Annu kapoor यहाँ पे एक डायरेक्टर का रोल करना चाहते हैं, एक डायरेक्टर बनना चाहते हैं, कैसे वो सक्सेसफुल डायरेक्टर बने, उनके लिए क्या कठिनाइयाँ आती हैं, वो सारी चीज़ें आपको इस मूवी में देखने को मिलने वाली है। उसी के बाद में जब स्ट्रगल एक्टर की बात आती है, जिसमें कि rajpal yadav को एक स्ट्रगल एक्टर के दिल लिया गया है, फिर उन्हें प्रोड्यूसर की भी ज़रूरत पड़ती है, प्रोड्यूसर को कैसे पैसे खिलाने हैं, उनको क्या करना है, वो सारी चीज़ें आपको मिलने वाली। लेकिन इसी बीच में जब ये सारे डिस्कशंस होंगे उसमें आपको ऐसे पंचेस मिलने वाले हैं जो आपको बहुत हंसाने वाले हैं। उसके अलावा यहाँ पे बहुत थोड़ी सी आपको लव स्टोरी भी मिलेगी कि एक कलाकार जो है बड़ी हीरोइन को अगर चाहता है तो कैसे उसको वो अपना सकता है, वो सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। और जब कोई बड़ी चीज़ में कदम रखना रखता है तो उसके साथ में दोस्तों कुछ कठिनाइयाँ तो आती हैं। तो कठिनाइयों में यहाँ पर इलीगल काम भी आपको देखने को मिलेंगे। एक यहाँ पे पार्सल होगा जिससे पार्स करना है, अब उसके बीच में क्या कठिनाइयाँ आने वाली हैं क्योंकि उनको पता ही नहीं वो क्या लेके जा रहे हैं, जो कि rajpal yadav को लेके जाना है, उसमें ये सारी कठिनाइयाँ आने वाली हैं, जिसमें आपको बहुत सारी हंसी भी आने वाली है और कुछ टेंस मोमेंट भी आएंगे, कुछ इमोशनल मोमेंट भी आएंगे जो आपको देख के परेशान भी करने वाले हैं। उसके बाद में अगर मूवी की नेगेटिविटी की बात करें तो दोस्तों कुछ सीन्स बहुत अच्छे किए जा सकते हैं। इरशाद खान जिन्होंने यह मूवी डायरेक्ट की हुई है तो उनकी थोड़ी सी कमी रही, उन्होंने सीन्स को जो एक्टर्स थे उनको लेके अगर कुछ कॉमिक टाइमिंग और अच्छी करते तो और बेस्ट हो जाता वहाँ पे, जो कि मुझे इस मूवी में उतना देखने को नहीं मिला। जबकि आप देख सकते हैं जब हेरा फेरी, फिर हेरा फेरी धमाल जैसी मूवीज़ आई थी या ढोल जैसी मूवीज आई थी, उसमें जो कॉमिक टाइमिंग थी वो इतनी सुपर थी जैसे देख के मज़ा आ जाता था। वो इस मूवी में भी है सकता था कि कलाकार कम नहीं थे, सारे बेस्ट कलाकार हैं, सारे बेस्ट एक्टर्स हैं, वो इस चीज़ को बेहतरीन करना जानते हैं, लेकिन वो करा नहीं पाए। तो वो चीज़ मुझे कमी दिखी। हालांकि डायरेक्टर जो इरशाद खान है वो इतने एक्सपीरियंस भी नहीं है। बम्पर डॉन की rajpal yadav की थोड़े दिन पहले मूवी आई थी, उसके अलावा इन्होंने कोई ऐसी बड़ी मूवी नहीं की हुई है, तो इतना एक्सपीरियंस भी नहीं है, जिस लैक ऑफ एक्सपीरियंस की वजह से भी ऐसी उनसे गलती होती हुई दिखी है। हालांकि आगे वो आएंगे तो हो सकता है कुछ और अच्छी मूवीज़ लेके आए। फिलहाल इस मूवी ने बहुत दिनों बाद में कॉमेडी मूवी आई बॉलीवुड की तरफ से, अकाल पड़ा हुआ था, इंडियन सिनेमा में ही नहीं कोई कॉमिक मूवी बन रही थी, तो ये कॉमेडी मूवी आई जिसने हमें हंसाया ज़रूर है और अच्छी लगी। तो ओवरऑल तो मैं कहूँगा देखने लायक है। इसको अगर रेटिंग की बात करूँ तो पाँच में से मैं इसको थ्री रेटिंग दूंगा। तो एक बार आप देख सकते हैं, वन टाइम वॉच है, फैमिली के साथ में देख सकते हैं। कोई भी ऐसा वल्गर या फिर कोई ऐसा सेक्सुअल या फिर कोई ऐसा सीन नहीं है जो आपको परेशान करने वाला है कि आप सबके साथ में देख रहे हैं तो आप सोचेंगे मैं क्यों ऐसा देख रहा हूँ, तो ऐसा कुछ नहीं है। मूवी को आप फैमिली के साथ में देख सकते हैं और डेफिनेटली मेरी मानिए तो आप हंसने वाले हैं इस मूवी को देख के। तो थोड़े दिनों में ओ टी टी पे भी आ जाएगी, अभी फिलहाल थिएटर रिलीज है तो आप इसे थिएटर में जा जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन पर क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोस के आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें।